Hello students, how are you? चलिए आज का वर्क स्टार्ट करते हैं English Stories Nectar Drop आपकी बुख का नाम है Chapter 6 हमने half reading की थी इसकी जिक है हमारा chapter name है Plants and Trees Our Friends पेड और को दी हमारे मित्र जिक है आज देखिए इसकी starting हो करते हैं Trees give us shade to relax देखिए हमने Trees के बारे में पढ़ाता है हमें कितने प्यारे प्यारे फल पूल देते हैं उन पूलों को भगवान के सामने के चढ़ाते हैं हमने घर को भी डेखोरेट करते हैं और देखिए और क्या-क्या चीजे और क्या-क्या मिलता है हमें Plants and Trees से Trees give us shade to relax के जो पेड़ होते हैं वो हमें छाया देते हैं आराम करने के लिए Animals take shelter under the trees और जो animals होते हैं जो पशु होते हैं वो पेड़ों के नीचे उनको छाया मिलती है वहां पे वो अराम करते हैं Birds live on the trees और जो birds होते हैं पक्षी होते हैं वो कहां पे रहते हैं वो trees पे रहते हैं उनके भूसले होते हैं वहां पे और वो trees पे रहते हैं Trees and Plants give us fruits और जो trees और plants होते हैं पेड़ों पोदे होते हैं हमें fruits देते हैं we get many fruits such as mango. देखिये, हमें कौन-कौन से fruit, कौन-कौन से फल मिलते हैं पेड़ पोदू से, such as, जैसे की mango, आम, guava, अमरूद, बनाना, केला, एपल, सेब, पर्म ब्रेनेट, अनार, पपाया, पपिता, हनी मैलन, खर्बूर्जा, and many more from the trees. और भी बहुत सारे fruits होते हैं, जो हमें पेड़ पोदू से मिलते हैं. From where do we get wheat? अब देखिये, जरा सोचके देखिये, कि हमें wheat क्या होता है? गेहू, गेहू कहां से मिलता है, rice, चावल कहां से मिलता है, cereals, अनार्स कहां से मिलते हैं, ये सारी चीज़े हम कहां से प्राफ्ट करते हैं? We get them from plants. ये सारी चीज़े भी हमें plant से और trees से ही मिलती हैं. Think, मतलब सोच ये, how we would have satisfied with our hunger? सोचके देखिये, कि जो हम hunger क्या होती है? हमारी भूब, हम अपनी भूब को कैसे मिटाते हैं, उसको कैसे सैटिस्फाइ करते हैं, if there were no trees and plants, कैसे सैटिस्फाइ करते हैं हम अपनी भूब को, अगर हमारे पास trees और plants, पेड़ और पोदे नहीं होते, तो हम अपनी भूब को कैसे मिटाते? Trees and plants give food to birds and animals also. जो trees और पेड़ पोदे होते हैं, वो यहां में ही नहीं, मनुष्यों को ही नहीं खाने, वो birds और animals को भी खाना देते हैं. आज आप इतने ही चेप्टर की reading करेंगे. Thank you and have a nice day.